EduSeeker में आप सभी का स्वागत है। हम अपने चैनल पर subject wise एमसीक्यू को सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें से पॉलिटिकल थ्योरी को हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। इस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले वीडियो में हम हमेशा की तरह PYQ का एनालिसिस करेंगे कि Western Political Thought के कितने कितने क्वेश्चन आए थे। जैसे 2022 shift 1 में 10 क्वेश्चन आए थे, इसी तरह 2022 की shift 2 में 10 ही क्वेश्चन आए थे, और 2021 में shift 1 में 9 क्वेश्चन आए थे और shift 2 में इसकी 10 क्वेश्चन आए थे। लगभग 10 या 9 क्वेश्चन जो है Western Political Thought के हमेशा आपको आते हैं। तो इसी हिसाब से ये यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर हम थिंकर वाइज एनालिसिस करें 2022 और 21 की दोनों शिफ्ट का, तो हर थिंकर के एक या दो या तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो हर थिंकर को आपको कवर करना होगा, किसी भी थिंकर को आप जो है छोड़ नहीं सकते हैं। ये हमें पास्ट ईयर क्वेश्चन के एनालिसिस से पता चलता है। इसलिए आज हम इसी वीडियो में 16 के 16 Thinkers के MCQs को सॉल्व करेंगे। इससे पहले कि हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करें, आज आपके लिए एक मौका है कि हमारे जितनी भी वेबसाइट पर टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, Paper-1 की और Paper-2 की, वो तीनों के तीनों टेस्ट सीरीज आपको मिल सकती हैं। अगर जो मैं क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ उसके बीच में कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, उन सभी क्वेश्चन के जो आंसर है आप कमेंट बॉक्स में दे देते हैं। मतलब कुछ क्वेश्चन के तो आंसर मैं साथ साथ पढ़ाता जाऊंगा, लेकिन उसके अलावा भी मैं कुछ क्वेश्चन पूछूंगा और उन क्वेश्चन का आंसर आप एक कमेंट बॉक्स में पूरा लिख कर दे देते हैं तो आपको ये सारी टेस्ट सीरीज मिलेंगी। जो सबसे पहले देगा उसको ये टेस्ट सीरीज मिलेगी। और अगर आप इन हमारी सभी टेस्ट सीरीज में इंटरेस्टेड है तो आप हमारा बल्क पैकेज भी परचेज कर सकते हैं, जो 499 रुपीज़ का आपको हमारी वेबसाइट में मिलेगा। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें आप कुल मिलाकर 1750 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जिससे आपकी प्रेपरेशन और रिवीजन जो है वो और भी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगी। तो चलिए पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं कन्फ्यूशियस का। आज एक नया इनिशिएटिव ये किया है, इंग्लिश और हिंदी के क्वेश्चन साथ साथ लिखे दिखाई देंगे आपको। तो हिंदी वाले स्टूडेंट्स तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और इंग्लिश मीडियम वाले भी लाइक कर ही दें तो मज़े आ जाएंगे। तो चलिए इस क्वेश्चन में आपको कन्फ्यूशियस की फिलॉसफी के कुछ पेयर दिए गए हैं, चार। आपने बताना है इनमें से कौन सा पेयर इनकरेक्ट मैच हो रहा है। वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं, मैं आपको आंसर बताने जा रहा हूँ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी विजडम नॉलेज को कन्फ्यूशियस की फिलॉसफी में जिन नहीं कहा जाता है, फिर क्या कहा जाता है? तो उसके लिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जो कन्फ्यूशियस की फिलॉसफी है उसमें पांच वर्च्यूज माने जाते हैं, पांच गुण माने जाते हैं जो एक अच्छे समाज के लिए ज़रूरी है। वो कौन से हैं? सबसे पहला आता है बेनेवोलेंस, जिसे रेन कहा जाता है। दूसरा आता है प्रोप्राइटी, जिसे ली कहा जाता है। फिर आता है जस्टिस या राइटियसनेस, जिसे यी कहा जाता है। और फिर फोर्थ नॉलेज या विजडम आता है, जिसे जी कहा जाता है। और फिर आता है इंटीग्रिटी, जिसे कहा जाता है सिन। ठीक है, तो उस क्वेश्चन में क्या था? क्वेश्चन में ये था नॉलेज और विजडम को जिन लिखा हुआ है, रैदर वो इंटीग्रिटी को कहा जाता है, अखंडता को कहा जाता है। तो अब टेस्ट सीरीज के लिए पहला क्वेश्चन आपके लिए ये है कि कन्फ्यूशियस के मेन वर्क्स को क्या कहा जाता है, उनका नाम बताइए। तो हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, प्लेटो का।
जिसमें से आपको स्टेटमेंट दी गई है कुछ और आपने ये बताना है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है ट्रू है। तो आप पढ़ सकते हैं इसको वीडियो को पॉज करके आराम से, और इसका राइट आंसर है जो मैं बताने वाला हूँ वो है statement number one, Plato equated democratization with moral corruption. बाकी जो जितने की तीनों स्टेटमेंट है वो तीनों की तीनों गलत है। कैसे गलत है उसकी अब एक्सप्लेनेशन भी हम देखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि प्लेटो ने डेमोक्रेटाइजेशन को मॉरल करप्शन के साथ इक्वेट किया है, क्योंकि प्लेटो एंटी डेमोक्रेट है, वो डेमोक्रेसी में विश्वास नहीं रखते। वो कहते हैं कि डेमोक्रेसी का मतलब है हम समाज में कुछ भी अच्छा नहीं कर पाएंगे, डेमोक्रेसी अपने आप में एक मॉरल करप्शन की एग्जाम्पल है। तो चलो ये तो स्टेटमेंट थी ट्रू। दूसरी स्टेटमेंट इसलिए गलत निकली क्योंकि प्लेटो सोफिस्ट को सपोर्ट नहीं करते थे, वो उन्हें क्रिटिसाइज करते थे, क्योंकि सोफिस्ट एरिस्टोक्रेटिक और कंजर्वेटिव वैल्यू को अपोज करते थे, इसलिए प्लेटो को सोफिस्ट पसंद नहीं थे। फिर प्लेटो ने जो आइडिया लिया है nothing is permanent in the sensory world, वो पैथागोरस से नहीं लिया है, वो लिया है हरक्लिट्स से। और इसी तरह प्लेटो ने ये जो अपनी लाइफ में चीज़ सीखी है कि अगर कुछ भी परमानेंट नहीं है लेकिन एक चीज़ है जो परमानेंट रहती है, वो है आइडिया, वो पैमेनाइड से उन्होंने सीखी थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो अरिस्टोटल का है। आपको दो स्टेटमेंट दे रखी है और उसके हिसाब से आपने आंसर बताना है कौन सा करेक्ट है। आराम से क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, फिर मैं आंसर बताता हूँ। वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर है आंसर नंबर डी, यानी स्टेटमेंट वन फॉल्स है और स्टेटमेंट टू ट्रू है। तो स्टेटमेंट वन फॉल्स और स्टेटमेंट टू ट्रू कैसे है उसको देखते हैं हम अपनी एक्सप्लेनेशन में। स्टेटमेंट वन इसलिए फॉल्स है क्योंकि अरिस्टोटल कहते थे कि स्लेवरी और मेल सुप्रीमेसी सोसाइटी में नेचुरल है, मैन मेड नहीं है। यानी सोसाइटी में गुलामी की प्रथा और अगर मर्दों की सुपीरियॉरिटी है वो इसलिए है क्योंकि वो नेचुरल है, इसलिए नहीं है कि समाज ही इस तरह से बनाया गया है, लोगों ने ही इस तरह बनाया है। नहीं नहीं, इस तरह से नहीं बनाया, ये समाज बनेगा ही इस तरह से, ये नेचुरली ऐसे ही बनेगा। और इसी के बेसिस पर स्टेटमेंट टू जो है वो करेक्ट है। इसलिए अरिस्टोटल अपनी इस फिलॉसफी से, जिसे वो कहते हैं कि स्लेवरी और मेल सुप्रीमेसी नेचुरल है, वो कहते हैं इसलिए हम स्लेव और विमेन को दोनों को पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करने देंगे, वहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे मेल लोग, ठीक है, जो ज़्यादा सुपीरियर है उनसे, इसलिए स्लेव और विमेन पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। और अब टेस्ट सीरीज के लिए दूसरा सवाल आपके लिए ये रहा जो आप कमेंट करके बताना कि अरिस्टोटल ने अपने सिटीजनशिप के आइडिया में से कौन से सेक्शन को, कौन से सोसाइटी के लोगों को एक्सक्लूड किया था, वुमेन, चिल्ड्रन, कौन थे वो, ठीक है, वो सब के नाम आपको जो है बताने हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने चौथे क्वेश्चन मैकियावेली की ओर। मैकियावेली ने कौन सी इनमें से बुक नहीं लिखी है, आपने ये बताना है। चार बुक्स दी गई है, इनमें से कोई एक बुक है जो मैकियावेली की नहीं है। तो इसका राइट आंसर है दी चिवे, इसे दी चिवे कहते हैं, ये लैटिन वर्ड है। ये बुक मैकियावेली ने नहीं लिखी। तो एक्सप्लेनेशन में देखते हैं कि ये फिर बुक किसने लिखी है। ये बुक लिखी थी थॉमस हॉब्स ने, मैकियावेली ने नहीं। मैकियावेली की जो जो बुक है the art of war, history of Florence और प्रिंस, ये तीन बुक रही है। इसको आप देख सकते हैं कौन से ईयर में पब्लिश होती है। बुक्स आपको बार बार Western Political Thought में पूछी जाती है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी पूछी जाती है, किसी भी थिंकर की आपको पूछी जाएगी। और अब तीसरा सवाल टेस्ट सीरीज के लिए ये रहा, मैकियावेली जो थे ना वो एंटी क्लर्जी थे, वो एंटी चर्च थे। सवाल आपके लिए ये है, क्या मैकियावेली एंटी रिलीजन भी थे? जैसे कार्ल मार्क्स एंटी रिलीजन कह सकते हैं, वो रिलीजन में बिल्कुल विश्वास नहीं रखते थे। उन्होंने कहा था कि religion is the opium of masses. तो क्या मैकियावेली एंटी रिलीजन थे? बस यस और नो करके आपने बताना है। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो थॉमस हॉब्स का है। तो थॉमस हॉब्स ने एक थ्योरी दी है पॉलिटिक्स की, जो मानते हैं कि एक साइंटिफिक थ्योरी ऑफ पॉलिटिक्स है, कि मेरी थ्योरी साइंटिफिक है। तो बेसिकली उनकी जो मोशन को लेकर थ्योरी है, आपने बताना है कि कौन से मोशन में पॉलिटिक्स या और सोशल इंटरेक्शन की एक्टिविटी पाई जाती है। क्या वो वाइटल मोशन है, वॉलंटरी मोशन है, सर्कुलर मोशन है या यूनिफॉर्म मोशन है? इसका क्या राइट आंसर हो सकता है? इसका राइट आंसर है वॉलंटरी मोशन। तो वॉलंटरी मोशन इसका राइट आंसर क्यों है, ये हम देखते हैं अपनी एक्सप्लेनेशन में। थॉमस हॉब्स ये कहते हैं कि दो तरह के फिजिकल मोशन पाए जाते हैं ह्यूमन लाइफ में। एक होता है वाइटल मोशन, जिसे वो फर्स्ट मोशन कहते हैं, जिसमें आप सिर्फ खाना पीना सोना बेसिक एक्टिविटीज़ करते हो, जिसके लिए आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता, आपकी बॉडी जो है आपको सब कुछ बताती रहती है, कब प्यास लगी है, कब नींद आ रही है। ये है वाइटल मोशन, ये आप करते हो। दूसरा होता है वॉलंटरी मोशन, जो आप अपनी विल से करते हो, आप सोचते हो वो चीज़ करने से पहले, उसे कहते हैं वॉलंटरी मोशन। तो इसीलिए हॉब्स कहते हैं कि वॉलंटरी मोशन में पॉलिटिक्स या दूसरी एक्टिविटीज़ हो सकती है, क्योंकि आपको इसके लिए सोचना पड़ेगा, पॉलिटिक्स में कुछ डिसीजन लेने पड़ेंगे, तो यू विल थिंक समथिंग, तो इसलिए वॉलंटरी मोशन में उसको कैटेगराइज किया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो जॉन लॉक का है। इसमें आपको असर्शन और रीज़न दिए गए हैं, उसके हिसाब से आपने बताना है कि इसका राइट आंसर क्या है। वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं। तो असर्शन और रीज़न की स्टेटमेंट से देखकर ही पता चलता है कि दोनों स्टेटमेंट अपने आप में कॉन्ट्राडिक्टरी है, तो एक ही सही हो सकती है। तो इसका राइट आंसर है ए इज फॉल्स, यानी असर्शन की स्टेटमेंट गलत है और रीज़न की स्टेटमेंट सही है, वो राइट है। अब वो क्यों, इसके लिए हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो जॉन लॉक कहते हैं कि पेटर्नल अथॉरिटी को पॉलिटिकल अथॉरिटी के बेसिस पे जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। तो क्यों नहीं कर सकते हैं? पॉलिटिकल अथॉरिटी को अगर हम जस्टिफाई कर सकते हैं तो सिमिलरली पैटर्नल अथॉरिटी को जस्टिफाई क्यों नहीं कर देते? माँ बाप अपने बच्चों को अगर कुछ सिखा रहे हैं तो इसमें गलत ही क्या है? तो यहाँ पर लोग कहते हैं कि पॉलिटिकल अथॉरिटी इक्वल्स पर एक्सरसाइज की जा रही है, ठीक है ना। तो जो नेता लोग हैं उनके जैसे जो फेलो सिटीजन हैं उन पर एक्सरसाइज कर रहे हैं, उन पे डिसीजन या उनके लिए प्लान या पॉलिसी बना रहे हैं, ये यहाँ तक तो ठीक है। और दूसरी चीज़ है, वहाँ पर लोगों ने चुना है ऐसे नेता को, ठीक है ना, ऐसे पॉलिटिशियन को लोगों ने चुना है, तो कंसेंट बेस्ड है कि आप हमारे लिए डिसीजन ले सकते हैं, आप जाइए पार्लियामेंट में लॉ बनाइए, ये कंसेंट बेस्ड है, अपनी अनुमति दी है, उनको चूज किया है। पैटर्नल अथॉरिटी में ये दोनों चीज़ें नहीं होती, ना तो इक्वल्स पर एक्सरसाइज की जा रही है, ना ही बच्चों का कोई कंसेंट होता है, उन पे अपने डिसीजन फोर्स भी किया जाता है और ज़बरदस्ती भी होती है, तो कंसेंट बेस नहीं होती है। इसलिए पटर्नल अथॉरिटी को लोग जस्टिफाई कहते हैं, हम पॉलिटिकल अथॉरिटी की तरह नहीं कर सकते हैं। और टेस्ट सीरीज के लिए आपके लिए क्वेश्चन ये है कि जॉन लॉक ने अपने सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी में एक वर्ड यूज़ किया है, वो है टैक्टिकल कॉन्सेंट। वो टैक्टिकल कॉन्सेंट का मीनिंग क्या है वो आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करके कमेंट में बताना। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं जो है जे जे रूसो का। तो उन्होंने की कुछ स्टेटमेंट दी है और आपने ये बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट इनमें से ट्रू है। इसका राइट आंसर है ये सारी की सारी स्टेटमेंट ट्रू है। अब वो कैसे, इसको हम एक्सप्लेनेशन में देखते हैं। देखिए जो रूसो थे एनलाइटनमेंट के टाइम के ही थिंकर है, लेकिन एनलाइटनमेंट के टाइम पर जब लोग इंटेलिजेंस की बातें कर रहे थे, साइंस की बातें कर रहे हैं, लॉजिक की, रीज़न की बातें कर रहे हैं, तर्क की बात कर रहे हैं, ठीक है, रूसो इन सभी चीज़ों के खिलाफ है। वो कहते हैं इंटेलिजेंस, साइंस, रीज़न, इन सभी चीज़ों की वजह से जो समाज में एक नाइव भोलापन था, एक नोबल लोग थे, शरीफ लोग थे, वो सब कुछ ख़त्म कर दिया। चालाक लोग मिल जाएंगे, धोखाधड़ी करने वाले लोग मिल जाएंगे। तो इसने क्या किया है, समाज में एक तरह से जो विश्वास होता है, फेथ होता है, वो सब तबाह करके रख दिया है। तो रूसो इस चीज़ के अगेंस्ट थे। रूसो कहते हैं कि हमने जो समाज बिल्ड किया है ना, ये साइंस, रीज़न, इंटेलिजेंस के बेसिस पे ये जो मॉडर्न सोसाइटी हमने बिल्ड की है, ये बहुत ही आर्टिफिशियल है, बहुत ही झूठी है, ख़राब है वो काफ़ी, ये नेचुरल नहीं है। इसलिए हमने सोसाइटी का जो फैब्रिक था पुराना, ठीक है, वो सारा ख़त्म कर दिया है। कमाल की बात यह है कि रूसो ये बात तब कह रहे हैं जब सभी लोग एनलाइटनमेंट की तारीफ़ कर रहे थे कि दुनिया में देखो साइंस कितनी तरक्की कर रही है, रीज़न और रैशनैलिटी आ रहा है, ठीक है, इंटेलिजेंस आ रही है, प्रोग्रेस हो रही है समाज में। रूसो दूसरी तरफ खड़े हो जाते हैं, कहते हैं सब बकवास है, गलत हो रहा है, समाज ही सारा तबाह करके रख दिया है, बहुत ही फाल्स किस्म का और आर्टिफिशियल समाज आपने बिल्ड कर दिया है। ऐसे लोग कम ही होते हैं जिसमें समाज एक तरफ होता है और ऐसे लोग दूसरी तरफ होते हैं, तभी नाम इनका ही रह जाता है। आज हम रूसो के जानते हैं, तब उसके समाज के आसपास के लोग, उसके दोस्त, उनके नाम नहीं जानते हैं। और टेस्ट सीरीज़ के लिए आपके लिए जो अगला सवाल है वो ये है कि जे जे रूसो की ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है और कब वो पब्लिश होती है। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर जो है हीगल का। आपको दो स्टेटमेंट दे रखी है, उसके अकॉर्डिंगली आपने अपनी ऑप्शन को चूज़ करना है। आराम से पढ़ लीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी ये दोनों स्टेटमेंट ट्रू है। अब हम समझते हैं कि कैसे ये दोनों स्टेटमेंट ट्रू है। सबसे पहली बात तो है Hegel was a statist philosopher, मतलब जो स्टेट को मान्यता देते थे, ठीक है, स्टेट की बात करते थे, उनके लिए स्टेट जो है वो सिटीजन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो स्टेटिस्ट फिलोसफर है। और दूसरी चीज़ है, वो मानते थे कि स्टेट जो है इनफेलिबल है, अचूक है, गलतियां नहीं कर सकती है। स्टेट हमेशा अपने सिटीजन के लिए ही कुछ ना कुछ करेगी, उनके भले के लिए ही कहेगी, और स्टेट इंडिविजुअल से बेटर जानती है। इसलिए हीगल स्टेटिस्ट फिलोसफर है और उनके लिए स्टेट जो है इनफेलिबल है। स्टेट को इतनी इंपॉर्टेंस देते हैं। और टेस्ट सीरीज़ का पैकेज जीतने के लिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये है कि हीगल ने स्टेट को लेकर ही बहुत ही एक इंपॉर्टेंट कोट दिया है, बहुत फेमस है।
वो कोट कुछ गॉड और स्टेट को कंपेयर कर रहा है। वो कोट क्या है आप कमेंट करके उसके बारे में भी बताना। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो जे एस मिल का है। इस क्वेश्चन में आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपने बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जे एस मिल को लेकर सही नहीं है, नॉट करेक्ट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी तीसरी और चौथी स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पर इनकरेक्ट दे रखी है, ठीक नहीं है। तो चलिए अब समझते हैं कि क्यों ऐसा है। सबसे पहली चीज़ तो, तो मिल जो है बेंथम के यूटिलिटेरियनिज्म को क्रिटिसाइज़ करते हैं। वो कहते हैं कि यहाँ पर बेंथम ने इंडिविजुअल को ज़्यादा प्रेफर नहीं दिया जब यूटिलिटेरियनिज्म का बेंथम ने कॉन्सेप्ट दिया। दूसरी चीज़ वो यूटिलिटेरियन को क्रिटिसाइज़ करते हुए ये कहते हैं कि इंसान सिर्फ सुख नहीं भोगना चाहता है, ठीक है, उसका चीफ एंड ये नहीं है कि दुनिया में इसलिए नहीं आया कि सिर्फ प्लेजर ही ले, हैप्पीनेस और डिग्निटी दोनों चाहता है, ये है चीफ एंड उसकी लाइफ के, सिर्फ प्लेजर लेना नहीं है, तो डिग्निटी का भी ध्यान रखना चाहिए। ये जे एस मिल ने कंट्रीब्यूट किया अपनी तरफ से। तीसरी चीज़ जे एस मिल इसमें ये कहते हैं कि फेलिसिफिक कैलकुलस जो निकाला गया है कि हम जो है इंसान कितना प्लेजर ले रहा है उसको हम मेजर कर सकते हैं, ठीक है, उसको माप सकते हैं। कहते हैं सुख को कभी भी आप माप ही नहीं सकते हो। मुझे किताबों पढ़ने का शौक़ है तो ठीक है, ये मेरा सुख हो गया। किसी को सिगरेट पीने का शौक़ है, ये उसका सुख हो गया। अब इन दोनों को आप कैसे मापोगे कौन सा सुख ठीक है कौन सा सुख गलत है? सबके अपने अपने सुख होते हैं। तो स्टेट किसी एक का सुख पकड़कर पॉलिसीज़ नहीं बनाएगी। अब यहाँ पर स्टेट किताबों पढ़ने वालों के लिए पॉलिसीज़ लॉ बनाएगी या स्मोकिंग वालों के लिए बनाएगी? तो मिल कहता है कैसे करोगे? तो फैलिसिफिक कैलकुलस एक अब्जर्ड चीज़ है, बकवास है, ये चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए। तीसरी चीज़ मिल कहते हैं जस्टिस के साथ वो राइट्स का कॉन्सेप्ट जोड़ते हैं। उनका कहना ये है कि इनजस्टिस जो है वो समाज में लोगों के राइट्स जो है वॉयलेट करेगी। अगर लोगों के साथ अन्याय हो रहा है मतलब उनको किसी तरह के राइट उनके सप्रेस हो रहे, नहीं दिए जा रहे। और एक अच्छे समाज के लिए जो समाज प्रोग्रेस करे, जिसमें इंडिविजुअल की पर्सनैलिटी ग्रो हो, तो उन्हें कुछ सर्टन राइट्स मिलने चाहिए और सर्टन राइट्स उनके अगर प्रोटेक्ट होंगे तभी वो जस्टिस कहलाई जाएगी समाज में। जे एस मिल जस्टिस और राइट्स को कनेक्ट करते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का है। आपको कुछ बुक्स दी गई है उनकी और आपने बताना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में उनको अरेंज करके कि कौन सा राइट ऑप्शन बनती है। वीडियो को आप पॉज करके आराम से देख सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। तो चलिए देखते हैं कि राइट ऑर्डर उनकी बुक्स का क्या है। सबसे पहले आती है vindication of the rights of man जो 1790 में पब्लिश होती है। फिर vindication of right of women जो 1792 में। देन फिर आती है an historical moral view of origin and progress of the French revolution जो 1794 में पब्लिश होती है। देन मारिया जैसे द रॉन्ग्स ऑफ वुमेन भी कहते हैं, वो 1798 में पब्लिश होती है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो कार्ल मार्क्स का है। इसमें आपको दो स्टेटमेंट दी गई है और उसके हिसाब से आपने ऑप्शन को चूज़ करना है। अच्छे से स्टेटमेंट पढ़ लीजिए, फिर मैं आंसर बताने जा रहा हूँ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। स्टेटमेंट वन फॉल्स है, गलत है। क्यों फॉल्स है और दूसरी ट्रू है, ठीक है, कैसे देखते हैं उसको भी हम एक्सप्लेनेशन में।
स्टेटमेंट वन इसलिए फॉल्स है क्योंकि डायलेक्टिकल का जो मेथड है वो हीगल से अडॉप्ट किया है कार्ल मार्क्स ने, सोक्रेट का डायलेक्टिकल वे नहीं चुना है। ठीक है, डायलेक्टिकल जो सोक्रेट का वे वो है संवाद, डायलॉग करना, लेकिन हीगल जो डायलेक्टिकल मेथड देते हैं वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, जिसमें थीसिस, एंटी थीसिस, सिंथेसिस करके वो बताते हैं, जिसको मैंने Western Political Thought की अपनी वीडियोस में कवर भी कर रखा है कंसेप्ट को। तो उनका जो बेसिस ही है वो है डायलेक्टिकल मटीरियलिज्म, कार्ल मार्क्स की फिलॉसफी का, कि जब भी दुनिया में मटीरियल में किसी तरह का चेंज आएगा तो दुनिया में भी चेंज आएगा, सोसाइटी में चेंज आएगा, इकोनॉमी में चेंज आएगा, पॉलिटी में चेंज आएगा। तो मटेरियल में चेंज पहले आता है। हीगल इसका उल्टा कहते थे, वो कहते थे आइडिया में चेंज आएगा तो सोसाइटी में चेंज आएगा। मार्क्स कहते थे आइडिया में नहीं, मटेरियल में चेंज आने से सोसाइटी में चेंज आता है। और टेस्ट सीरीज़ के लिए आपके लिए जो क्वेश्चन है वो ये है कि कार्ल मार्क्स की किसी राइटिंग को यंग मार्क्स राइटिंग कहा जाता है, वो किसको कहा जाता है, क्या नाम है उसका और कब पब्लिश होती है, ये आपने कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन है ग्रामशी के बारे में। आपने ये बताना है कि ग्रामशी ने जो काउंटर हेजेमनी का आइडिया दिया है उसके लिए उसने क्या सजेस्ट किया है, कौन सी स्ट्रेटजी सजेस्ट की है, war of position, war of manoeuvre, war of ideology या वार ऑफ सिविल सोसाइटी। इसका राइट आंसर क्या है वो कोड से आप देखिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी वार ऑफ पोजीशन और वार ऑफ मनोवर कहा है। अब इसका मतलब क्या है, ये वार ऑफ पोजीशन क्या है या वार ऑफ मनोवर या मूवमेंट क्या है, उसको समझते हैं। तो उन्होंने कहा है कि कैपिटलिस्ट क्लास की हेजेमनी है सोसाइटी में, इसके उल्ट अगर हमने इनकी हेजेमनी को ख़त्म करना है हमें लेकर आना होगा काउंटर हेजेमनी, एक और हेजेमनी खड़ी करनी होगी उनके अगेंस्ट या उनकी हेजेमनी को एक काउंटर करना होगा। कैसे किया जा सकता है? सबसे पहला स्टेप कहते हैं आप ये करो, वार ऑफ पोजीशन, जो वो कंसेप्ट देते हैं। वार ऑफ पोजीशन में हम एक ऐसा समाज बिल्ड करेंगे जिसमें जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी के इंस्टीट्यूशन है ना, उसके हम एक अल्टरनेटिव इंस्टीट्यूशन खड़े करेंगे। तो कैपिटलिस्ट सोसाइटी के जो इंटेलेक्चुअल रिसोर्सेज है उसके अल्टरनेटिव हम रिसोर्सेज जो है खड़े करेंगे। दूसरा वो स्टेप बताते हैं वो है वार ऑफ मैनूवर, जिसे वार ऑफ मूवमेंट भी कहते हैं, जिसमें कहते हैं कि यहाँ पर क्लासेस का यानी वर्किंग क्लास या मार्जिनलाइज क्लासेस का कॉन्फ्लिक्ट होगा कैपिटलिस्ट क्लास के साथ ओपनली, यहाँ पर रेवोल्यूशन होगी और यहाँ पर जो रेवोल्यूशनरी और स्टेट के बीच में जो क्लैशेस होंगे और उसकी जो आउटकम निकल कर आएगी वो एक काउंटर हेजेमनी सोसाइटी में लेकर आएगी। अगला क्वेश्चन है हैना एरन को लेकर। तो आपने ये बताना है कि उनकी कौन सी बुक में उन्होंने वीटा कंटेम्पलेटिवा का आइडिया दिया है। तो बुक्स के नाम आपके सामने रहे और आपने इसको बताना है। इसका राइट आंसर है the life of the mind में उन्होंने ये आइडिया दिया है। तो ये क्या आइडिया है इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो अपनी जो लास्ट उनका मेजर फिलोसफिकल वर्क है वो है लाइफ ऑफ माइंड, जो 1977 में पब्लिश होती है, जिसमें वो कहते हैं कि ह्यूमन बीइंग के लाइफ में फंडामेंटल फैकल्टी होती है जिसको वो कहते हैं वीटा कंटेम्पलेटिवा, जिसमें थिंकिंग आ जाता है, विलिंग आ जाता है, जजिंग आ जाता है, जो आप सोचते हो, विचार करते हो, परखते हो चीज़ों को, उसमें आता है वीटा कंटेम्पलेटिवा, उसमें आता है ये वीटा कंटेम्पलेटिवा।
नेक्स्ट है द ह्यूमन कंडीशन 1958 में जो उन्होंने बुक लिखी थी, ठीक है, उसमें उन्होंने एक और कैटेगरी दी थी, वो है वीटा एक्टिवा, जिसमें आप मेहनत कर रहे हो, कोई एक्शन ले रहे हो, कोई काम कर रहे हो, उसमें वीटा एक्टिवा आता है। हैना एरन एक्शन को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, थिंकिंग को नहीं, यानी वीटा एक्टिवा को ज़्यादा फेवर करते हैं, वीटा कंटेम्पलेटिवा को नहीं। उनके लिए लेबर, वर्क, एक्शन पहले आता है, थिंकिंग, विलिंग, जजिंग बाद में। टेस्ट सीरीज के लिए आपके लिए अगला क्वेश्चन है, हैना एरन का एक कंसेप्ट है बैनल्टी ऑफ इविल। ये बैनल्टी ऑफ इविल का कंसेप्ट उन्होंने अपनी किस बुक में दिया था, ये आपने मुझे कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन है फ्रांस फानो का। तो आपने ये बताना है ये जो दो स्टेटमेंट है इनमें से क्या करेक्ट है। ऑप्शन को देखते हुए आप देखिए, आराम से पढ़ लीजिए इसे, वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी दोनों ही करेक्ट है, फर्स्ट और सेकंड दोनों करेक्ट है। कैसे, वो देखते हैं। सबसे पहले तो फ्रांस फानो ये कहते हैं कि कॉलोनियलिज्म ने डीह्यूमनाइज कर दिया है नेटिव सोसाइटी को, ठीक है। जो वाइट ने ब्लैक पर रूल किया है तो उसकी वजह से ब्लैक लोग जो है वो डीह्यूमनाइज्ड हो गए हैं, अपने आप को डिग्निटी से या एक इंसान समझते ही नहीं है। क्या समझते हैं, अपने आप को वो देख रहे हैं जो वाइट मैन ने उनको दिखाया, तो वो उनकी मिरर इमेज ही देखते हैं कि हमने ऐसा बनना है, हमें ऐसा करना है, हम ऐसे होने चाहिए। यानी वो जो भी करते हैं उन्हें लगता है हम गलती कर रहे हैं, जो ये सिखा रहे हैं वो ठीक है, ठीक है। तो उनकी अपनी कोई डिग्निटी नहीं रही, अपनी सोच समझ नहीं रही, अपनी प्रेफरेंस नहीं रही, चॉइसेस नहीं रही। तो ये क्या हो गया, कॉलोनियलिज्म ने डीह्यूमनाइज किया है हमारी सोसाइटी को, फ्रांस फानो कहते हैं। दूसरी वो चीज़ ये कहते हैं कि कॉलोनियलिज्म इस्टेब्लिश किया गया है वायलेंस से, तो जिस चीज़ को वायलेंस से इस्टेब्लिश किया गया है उसको ख़त्म भी वायलेंस से ही किया जाएगा, इसलिए फ्रांस फानो वायलेंट रेवोल्यूशन की डिमांड करते हैं। तो अगर इंडिया में महात्मा गांधी नॉन वायलेंस से जीतना चाहते थे, ठीक है, वहीं फ्रांस फानो वायलेंट रेवोल्यूशन की बात करते हैं। और टेस्ट सीरीज़ के लिए आपके लिए अगला क्वेश्चन ये रहा कि फ्रांस फानो के मेन वर्क्स क्या हैं, वो कमेंट करके बताइए, क्योंकि मेन वर्क्स बार बार पूछे जाते हैं उनके नेट के एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है माओ ज़ेडोंग को लेकर। तो इनकी कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपने बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है। पहली इसलिए करेक्ट नहीं है, वो देखते हैं। पहली स्टेटमेंट में जो दिया गया है कि contradiction political structure of society से निकल कर आती है, वो इनकरेक्ट है, क्योंकि माओ मानते हैं पॉलिटिकल स्ट्रक्चर से नहीं, सोशल स्ट्रक्चर जो है सोसाइटी की, वहाँ से कॉन्ट्राडिक्शन निकल के आती है, वहाँ से क्लास कन्फ्लिक्ट होते हैं, वहाँ से इकोनॉमिक क्राइसिस होते हैं, वहाँ से इवेंचुअली रेवोल्यूशन होती है पॉलिटिकल पावर तक जो लीड करती है। दूसरी चीज़ ये है कि माओ के लिए चाइना में जो रेवोल्यूशन वो लेकर आते हैं उसमें पीजेंट, किसान बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं माओ की रेवोल्यूशन में। तीसरी चीज़ इसमें यह है कि कल्चरल रेवोल्यूशन माओ लेकर आते हैं चाइना में, ताकि अपनी कम्युनिस्ट पार्टी का जो दबदबा है वो उनका बना रहे। कल्चरल रेवोल्यूशन कुछ नहीं थी, बेसिकली अपनी ऑपोजिशन को साइलेंस करने का एक वे था। अब टेस्ट सीरीज के लिए आपके लिए अगला क्वेश्चन ये है कि माओ ने एक फेमस कोट दिया है, वो कोट ऐसे शुरू होता है कि political power grows out of dash. ये डैश क्या है इसको फिल करके आपने कमेंट में बताना है। अगला क्वेश्चन है जॉन रॉल्स को लेकर। ये क्वेश्चन में ये आपने बताना है कि जो जस्टिस का आइडिया है जॉन रॉल्स का, उन्होंने वो कौन सी अप्रोच से अडॉप्ट किया है। अप्रोच आपकी स्क्रीन के सामने है, इंस्टीट्यूशनल, कंट्रैक्चुअल, लीगल या हिस्टोरिकली, और इसका राइट आंसर है कंट्रैक्चुअल अप्रोच से उन्होंने किया है। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। जो जॉन रॉल्स का आइडिया है जस्टिस का, उन्होंने जैसे जॉन लॉक, हॉब्स या जे जे रूसो ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी दी है, वहाँ से इंस्पायर होकर अपना जस्टिस का आइडिया दिया था। जस्टिस के आइडिया में उन्होंने ओरिजिनल पोजीशन जैसे वेल ऑफ इग्नोरेंस जैसे कंसेप्ट दिए हैं। ये सारे क्या मतलब इन कंसेप्ट के, मैंने जस्टिस की एक वीडियो बना रखी है, वो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या आई बटन पे क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। तो टेस्ट सीरीज़ के पैकेज के लिए लास्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा कि जॉन रॉल्स ने सोसाइटी का फर्स्ट वर्च्यू किसे कहा है? सोसाइटी में सबसे बड़ा गुण कौन सा होता है, किसको कहा है, वो आपने बताना है। और ये क्वेश्चन बार-बार आता भी है नेट में, और इसको कमेंट करके आप ज़रूर बताइए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मैंने आपको टेस्ट सीरीज़ के लिए जितने क्वेश्चन पूछे हैं उसको एक कमेंट बॉक्स में करके सारे आंसर देना, जो सबसे पहले देगा उसको तीनों टेस्ट सीरीज़ में उसके अकाउंट में ऐड कर दूंगा। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू। और अगर आपको इंग्लिश और हिंदी का ये प्रयास अच्छा लगा कि दोनों तरफ साइड पे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करके बताना, कमेंट में अपना फीडबैक देना, ताकि हमें पता चले कि ये जो मेहनत की जा रही है आपके लिए, ये आपको अच्छी लग रही है। फीडबैक पे ज़रूर बताना। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.